देश में सड़क दुर्घटना से हो रही मौत की संख्या कम होने का नाम नहीं ले रहा है। सरकार की तरफ से इन आंकड़ों को कम करने की बहुत सारी कोशिश लगातार की जा रही है, लेकिन इसके बावजूद सड़क दुर्घटना से हो रही मौत की संख्या कम नहीं हो रही है। पूरी दुनिया में सड़क दुर्घटना से जितनी मौत होती है उसमें ग्यारह प्रतिशत मौत सिर्फ भारत में होती है, जो अपने आप में बहुत बड़ा संख्या है। सड़क दुर्घटना से जो मौत होती है उसमें सबसे ज़्यादा शिकार बाइक राइडर हो रहे हैं और इससे बचने के लिए सरकार लगातार बाइक राइडर को हेलमेट पहनने के लिए अपील करती रहती है। न्यूज़पेपर और बड़े-बड़े बैनर के जरिए लोगों को जागरूक करने की कोशिश भी की जाती है। वाहन चेकिंग के दौरान हेलमेट नहीं पहनने पर मोटी रकम की चालान भी की जाती है, लेकिन इसके बावजूद कुछ ऐसे लोग हैं जो सरकार के नियमों को ताक पर रखकर बिना हेलमेट पहने बाइक लेकर रोड पर निकल जाते हैं। इसी कड़ी में अब आईआरएफ यानी कि इंटरनेशनल रोड फेडरेशन ने भारत में हो रही सड़क दुर्घटना के से मौत के मामलों को कम करने के लिए भारत सरकार को एक चिट्ठी लिखा है, जिसमें आईआरएफ अपनी राय व्यक्त की है और सरकार के सामने एक मांग रखी है। और हमारे हिसाब से आईआरएफ की यह मांग सही भी है, इसलिए सरकार को आईआरएफ के इस मांग पर अमल करनी चाहिए। क्या है पूरी खबर, इसके बारे में पूरी कहानी बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम घनश्याम सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। भारत में हर साल करीब पाँच लाख सड़क दुर्घटना होती है, जिनमें से एक लाख पचास हजार लोग की मौत हो जाती है और करीब पाँच लाख से ज़्यादा लोग घायल हो जाते हैं, जिनमें से करीब तीन प्रतिशत लोग पूरी ज़िंदगी के लिए विकलांग हो जाते हैं। और जो पाँच लाख सड़क दुर्घटना हो रही है, इसमें से ज़्यादातर लोग अठारह से पैंतालीस साल तक की उम्र के होते हैं। अठारह से पैंतालीस साल तक की उम्र के लोग इस देश की अर्थव्यवस्था को बनाने में भी अपना बहुत बड़ा योगदान देते हैं, लेकिन एक लाख पचास हजार लोगों की मौत सिर्फ सड़क दुर्घटना में हो जा रही है, जो देश की अर्थव्यवस्था पर भी असर डालती है। कई बार सड़क हादसा इतनी ज़्यादा बुरी होती है कि एक ही परिवार के कई लोगों को जान गंवानी पड़ती है। भारत में हो रही सड़क दुर्घटना को कम करने के लिए अब आईआरएफ की तरफ से भी कदम बढ़ाया गया है। दरअसल आईआरएफ ने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को एक पत्र लिखा, जिसमें लिखा कि हेलमेट पर जो अठारह प्रतिशत की GST लगाई जा रही है उसको खत्म कर देना चाहिए। आईआरएफ ने वित्त मंत्री को हेलमेट पर लगाए गए GST को इसलिए खत्म करने को कहा है ताकि हेलमेट की कीमत में कमी आए और कोई भी लोग आसानी से हेलमेट खरीद पाए, क्योंकि अभी भी आपको बहुत से ऐसे लोग मिल जाएंगे जो यह कहेंगे कि हेलमेट खरीदने के पैसे नहीं हैं। इसलिए अगर हेलमेट पर लगाए गए अठारह प्रतिशत की GST को हटा दिया जाएगा तो हमको लगता है कि वह लोग जो कीमत की वजह से हेलमेट खरीदने से कतराते हैं वह शायद हेलमेट खरीद लेंगे। नेशनल रोड फेडरेशन के अध्यक्ष एमेरिटस के के कपिला ने वित्त मंत्री को जो पत्र लिखा है उसमें लिखा है कि सड़क दुर्घटना एक वैश्विक खतरा है और दुनिया भर में जितनी दुर्घटना हो रही है उसमें ग्यारह प्रतिशत अकेले भारत में हो रही है। सड़क सुरक्षा विशेषज्ञों के अनुसार दो हज़ार पच्चीस तक सड़क दुर्घटना से हो रही मौत की संख्या को कम करने के लिए दो हज़ार तीस के अंत होने से पहले हेलमेट पर कोई भी GST नहीं होना चाहिए।
आपको बता दें कि अभी हेलमेट पर 18% का GST लग रहा है और आईआरएफ का कहना है कि हेलमेट एक जीवन रक्षक एसेसरीज है, इसलिए हेलमेट पर लगाए गए GST को पूरी तरीके से खत्म कर देना चाहिए। आईआरएफ की यह मांग जायज भी है, क्योंकि आईआरएफ का ऐसा मानना है कि अगर हेलमेट पर से GST को हटा दिया जाए तो लोगों के लिए हेलमेट खरीदना किफ़ायती हो जाएगा और इस वजह से लोग हेलमेट खरीदेंगे और इसका उपयोग करेंगे, जिससे सड़क दुर्घटना से होने वाली मौत की संख्या में भी कमी आएगी। आपको बता दें कि केंद्रीय मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा एक सौ उनतीस के तहत दोपहिया वाहन चालकों को हेलमेट पहनना अनिवार्य है और इसी धारा के मद्देनजर हेलमेट नहीं पहनने वालों पर पुलिस चालान भी करती है। इसके अलावा आईआरएफ के अध्यक्ष कपिला ने कहा कि हमारा देश पहले से ही सड़क दुर्घटना और मौत के बढ़ते बोझ का सामना कर रहा है, इसलिए सड़क दुर्घटना से हो रही मौत की संख्या को कम करना बहुत जरूरी है। भारत में जितनी मौत सड़क दुर्घटना से हो रही है उसमें 31% मौत सिर्फ दोपहिया वाहन चालकों की हो रही है, इसलिए दोपहिया वाहन चालकों को हेलमेट पहनना बहुत जरूरी है ताकि इन मौत की आंकड़ों को कम किया जा सके। और इन आंकड़ों को कम करने का सबसे सरल उपाय यही है कि दोपहिया वाहन चालक हेलमेट का उपयोग करे। बाकी अब आप आईआरएफ की इस मांग पर क्या विचार रखते हैं, अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए और अगर हमारा ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, अगर Youtube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं घनश्याम सिंह। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।